Hello guys, Pushpa ki rasoi में आप सबका स्वागत है। आज हम लाए हैं बहुत ही हेल्दी ब्रेकफास्ट जो मैंने मुरमुरिया के द्वारा बनाया हुआ है। तो ये मेरे बच्चे क्या करते हैं कि सब्ज़ी नहीं खाते हैं तो मुझे अलग अलग तरह का ब्रेकफास्ट बनाना पड़ता है। तो मैंने सोचा क्यों ना ये इस तरह की परेशानी आपके साथ भी होती होंगी तो क्यों ना ऐसी रेसिपी बनाई जाए जो आपकी समस्या का समाधान बन सके। तो ये लीजिए, मैंने लिए है कुछ लाई और लाई को हमने इस तरह से अच्छे से पानी से धुल लिया है। वैसे हमको लगता है कि लाई हमारी साफ़ है, लेकिन जब आप पानी से धुलेंगे तब आपको पता चलेगा इसमें कितनी सारी मिट्टी रहती है। तो इस तरह से हम दो चार बार अच्छे से अपने लाई को धुल के तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए, आप देख रहे होंगे कि मैंने इसको तीन बार धुल लिया है। तो अभी मैं पानी भी दिखाऊँगी इसका कि ये कितना गंदा पानी इसका निकलता है। वैसे हमें लगता है कि हमारी ये मुरमुरियाँ बहुत साफ़ हैं। तो ये देखिए पानी कितना इसका गंदा निकला हुआ। तो इस तरह से हम जब लाई को धुलते हैं तो ये फूल भी जाते हैं और ये साफ़ भी हो जाते हैं। तो ये देखिए, अब मैंने लाई को इस तरह से पानी से निकाल लिया। अब पानी को हम इसको फेंक देंगे। और मैंने ये सब्जियाँ ली हुई हैं, देखिए गोभी लिया है थोड़ा सा और थोड़ी सी गाजर ली है, एक प्याज ली है, थोड़ी हरी मिर्च और हरा धनिया। और इसके डालने के लिए मैंने मसाले भी लिए हुए हैं। अभी मैं डाल के दिखाऊँगी। thoda sa namak, Lal mirch powder और chat masala और भुजा हुआ जीरा। तो इस तरह से हम सारी सब्जियों को पहले अच्छे से धुल लेंगे। ये देखिए गाजर को हम इस तरह से ऊपर का जो जो गंदगी होती है, इसके बाल जैसे निकले रहते हैं, उन सबको हम अच्छे से साफ़ कर लेंगे और साफ़ करके फिर इसको हम यूज करेंगे। तो ये देखिए मैंने गाजर को छील लिया है और अब हम धुलेंगे अपने गोभी को। तो इस तरह से आप जब भी बनाएं तो सारी सब्जियों को अच्छे से पानी से पहले धुल लें और धुल के साफ़ कर लें। तो हमने ये सारी सब्जियां अब धुल ली हैं। अब हमें क्या करना है कि जो हमने प्याज ली है तो प्याज में इस समय फफूंदी लग जाती है, तो हम प्याज का छिलका निकाल करके भी प्याज को धुल लेंगे। धुलने से क्या होगा, जो इसमें झाग रहती है वो भी कम हो जाएगी और ये साफ़ भी हो जाएगी। तो इस तरह से देखिए मैंने सारी सब्जियों को धुल लिया है, हरा धनिया को भी धुल लिया है। अब मैं थोड़ा हरा धनिया को और साफ़ पानी में धुलूँगी। तो ये देखिए मैंने हरा धनिया को दोबारा पानी में धुल लिया। अब हमें क्या करना, सारी सब्जियों को चॉप कर लेना है। और मैंने लिया था एक कटोरी दही। सॉरी, मैंने शायद हो सकता है मैंने दिखाया नहीं है वीडियो में, किनारे में रखा हुआ था तो वो वीडियो शूट नहीं हो पाया है। तो इस तरह से मैंने एक कटोरी दही लिया है। और हम इसमें देखिए प्याज गाजर पहले भी मैंने कद्दूकस कर लिया था, पर मैं उस समय मेरा वीडियो बंद हो गया था, तो मैंने कहा फिर से दिखा दूँ। जो मैंने गाजर धुली हुई थी तो मैं उसको चॉप कर लेंगे और गोभी को भी हम इस तरह से कद्दूकस कर लेंगे। और आप यदि और सब्जी डालना चाहें आलू वगैरह तो वो भी डाल सकते हैं, पर मैंने आज गाजर और गोभी भर को डाला। तो ये देखिए Lal mirch powder डाल देंगे। यदि आप लाल मिर्च नहीं चाहते हैं तो आप हरी मिर्च को भी प्रयोग में ला सकते हैं। मैंने थोड़ा सा garam masala डाला है, थोड़ा सा जीरा पाउडर और थोड़ा सा इसमें धनिया पाउडर डाल देंगे। और देखिए कुछ मैंने खड़ा जीरा भी डाल दिया है इसमें। इससे खड़ा जीरा जो डालते हैं तो इससे हमारा जो जो आज की recipe बन के तैयार होगी, बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होगी। तो जब तक मैं recipe को बना रही हूँ, यदि मेरे चैनल में आप नए हैं तो पहले तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें और वीडियो अच्छा लगे तो शेयर ज़रूर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएँ। अब ये देखिए मैंने थोड़ा सा नींबू का रस भी डाल दिया। अब आप कहेंगे कि दही डाला, फिर नींबू भी डाल दिया। दही का काम अपना अलग है और नींबू का काम आप अपना अलग है। तो ये देखिए अब हमारी ये मुरमुरिया फूला, जो भी आप बोलते हो, मेरे यहाँ तो खैर फूला ही बोला जाता है इसको। इसको इस तरह से आप थोड़ा मसाल लेंगे और यदि आप चाहें तो इसको मिस्की, मिक्सी में भी पीस सकते हैं, जिसको यदि फूला इस तरह से पसंद ना हो खड़े खड़े तो आप एक मिक्सी में एक बार इसको चला करके इसका फाइन पाउडर भी तैयार कर सकते हैं। लेकिन मुझे थोड़ा सा लाई जब तक दिखाई ना दे तो मज़ा नहीं आता है। तो आप भी कह रहे हैं कि ये इससे क्या recipe बना रही है फूला भिगो करके, तो देखिए अभी इंतज़ार करिए, अभी बना के दिखाऊंगी मैं। थोड़ा सा वेट करिए और वीडियो में आप बने रहिए। तो ये देखिए इस तरह से हम सारी सामग्री को मिला लेंगे। और मैं शायद हो सकता बताना भूल गई हूँ, मैंने थोड़ा सा अदरक भी डाला हुआ था। अब हम लेंगे भुजे हुए मसाले। मैंने पहले भी वीडियो में बताया है कि मैं सारे मसाले भूंज के इस तरह से रख लेती हूँ, क्योंकि मुझे डेली कुछ ना कुछ बनाना होता है तो मैं डेली नहीं पीसती हूँ। इस तरह से थोड़ा जीरा, सौंफ और हरा धनिया और मैंने खड़ी धनिया ये भूंज करके सब कुछ मिला के आप देखो इस तरह से आपको इसके पेड़े का रूप में बांध के देख लेना कि ये थोड़ा फैल तो नहीं रहा। तो मेरा थोड़ा फैल रहा क्योंकि मेरे लाई थोड़ा कम मशीन दिए थे मैंने। अब हम इसमें क्या करेंगे कि थोड़ा सा बेसन ऐड कर देंगे। बेसन इसलिए ऐड कर रहे हैं क्योंकि मैंने फूला को पीसा नहीं है और ये थोड़ा मैंने मशीनें कम हुए थे तो वो टिक्की जो हम बनाने जा रहे हैं वो थोड़ा फैल रही है, तो इसमें हम थोड़ा सा बेसन डाल देंगे। बेसन डालने से इसका स्वाद और भी अच्छा हो जाएगा। अब हम हरा, मैंने थोड़ा हरा मिर्च अभी काट नहीं पाई थी तो थोड़ा सा हरी मिर्च को भी पतला पतला काट देंगे। और आप यदि बच्चों के लिए बना रहे हों तो थोड़ा कम डालें और चाहे बिल्कुल ना डालें, जैसा आपके बच्चे को पसंद हो। तो देखिए मैंने हरी मिर्च भी डाल दी है। अभी हमारी सामग्री सारी बन के तैयार हो चुकी है। अब हम इसको थोड़ा सा और अच्छे से मिला लेंगे और अब हम अपनी recipe को बना लेंगे। तो ये जो हमारा आज का नाश्ता बन रहा है ये बहुत ही हेल्दी है और बहुत टेस्टी भी है। इस तरह से बच्चों को पता भी नहीं चलता है कि हमने इसमें सारी सब्जियां डाली हुई हैं। तो आप भी बनाइए, ये बहुत जल्दी और घर के सामान से ही बन के तैयार हो जाता हो। इस तरह से यदि आप बनाएंगे तो आपके बच्चे का पेट भी भरा रहेगा और ये बहुत ही हेल्दी होता है खाने के लिए और कोई भी इसको खा भी सकता है, क्योंकि इसमें जो हम ये recipe बनाएंगे इसमें एकदम ज़रा सा ही तेल लगेगा, एक दो बूंद ही। और आप चाहें तो बगैर तेल के भी बना सकते हैं, लेकिन हम थोड़ा सा डालेंगे। अभी देखिए मैं बना के दिखाऊंगी। तो इस तरह से आप बना करके ब्रेकफास्ट तैयार कर सकते हैं।
तो अब देखिए हम इन सब की लोइयों की तरह छोटी छोटी सी बना लेंगे, जैसे हम आलू की टिक्की बनाते हैं। तो सारे मिश्रण को मिला करके हमने अदरक को भी थोड़ा डाल दिया, मैंने पहले भी बताया है। तो इस तरह से मिला करके हम इसकी छोटी छोटी सी जैसे टिक्कियाँ होती हैं उस तरह से हम बना करके हम तवे में रख देंगे। इसमें बनाने में कोई दिक्कत नहीं होती है, ये बहुत आसानी से बन के तैयार हो जाती है। तो ये देखिए मैंने अभी गैस पे तवा नहीं चढ़ाया है, आप चाहें तो पहले बना करके प्लेट में रख लें, इसके बाद फिर तवे में रख दें। लेकिन मैं, मुझे तो अभ्यास है बनाने का, आप यदि पहली बार बना रहे हैं तो तवा को गर्म करके ही रखें। इससे क्या होता है कि जो हम टिक्की बना के तैयार कर रहे हैं वो चिपकेगी नहीं और बहुत आसानी से निकल भी जाएँगी। अब मुझे तो अभ्यास है तो मैं अभी बना लूँगी। अभी मैं देखिए बना के दिखा रही हूँ, तो मैंने सीधे तवे में ही इसको बना के रखे रही हूँ, मैंने प्लेट में नहीं रखा है। लेकिन मैं बता रही हूँ कि यदि आप पहली बार बना रहे हैं तो आप तवा को पहले गर्म ही कर लें और थोड़ा सा ऑयल लगा दें, इसके बाद ही इन टिक्की को रखें। इससे क्या होगा कि आपकी टिक्की चिपकेगी नहीं। तो ये देखिए अब मेरी सारी टिक्की बन के तैयार हो चुकी हैं। अब हम तवा को चढ़ा देंगे गैस में और गैस हम ऑन कर देंगे। तो देखिए मेरी ये मैंने एक मुट्ठी फूला लिया हुआ था, इससे मेरी चार टिक्की बन के तैयार हो गई हैं, क्योंकि यहाँ मेरे खाने के लिए आज दो ही लोग हैं तो मैं अपने दोनों बच्चों के लिए बना रही हूँ, तो ये दो दो ही खाएँगे। तो मैंने इस तरह से चार बनाई हुई हैं। आपके यहाँ जितने लोग हों उसी अनुसार आप सामग्री को बढ़ा सकते हैं। आज की जो हमारी ये डिश बन के तैयार हो रही है वो इसके खाने से कोई नुकसान नहीं है, क्योंकि हमने ऐसी कोई भी चीज़ नहीं डाली है जिससे कि हमें खाने में कोई नुकसान हो। देखिए ज़रा सा ही तेल मैंने लिया हुआ है, आधी चम्मच ही, उसमें ज़रा सा ही हम छिड़केंगे। और आपके पास यदि हो तो आप उससे ब्रश के द्वारा लगा सकते हैं, क्योंकि हमें ज़रा सा ही ऑयल चाहिए। और ये इस तवा में बहुत ही आसानी से सिक के तैयार हो जाती है। यदि आप लोहे के तवे में बना रहे हो तो हो सकता है उसमें थोड़ा सा तेल डालना पड़े, पर नॉन स्टिक में यदि बनाएँगे तो नॉन स्टिक में तेल डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती। ये देखिए मैंने थोड़ा पहले से ही रख दिया था तो थोड़ा मेरा ये बैटर फैल रहा है। और यदि आप तवा को गर्म करके रखेंगे तो ये फैलेंगे नहीं और बहुत साफ़ टिक्की बन के तैयार होगी। मैं इसको भी फिर से संभाल दूँगी तो ये बन के साफ़ एकदम तैयार हो जाएँगे, क्योंकि ये मेरी जो मुरमुरियाँ हैं मैंने इसको मिक्सी में पीसा नहीं है, खाली इसको हाथ से मशीन के लगाया हुआ था, इसलिए ये थोड़ा भुरभुरा जैसा दिख रहा है। पर ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती हैं, क्योंकि ये जो इसका कुरकुरापन बन के तैयार होगा वो खाने में बहुत ही बहुत ही मज़ा आता है। तो आप इस तरह से बनाइए और मज़े लीजिए। और मेरी recipe कैसी लगी है कमेंट करके ज़रूर बताइए। कभी कभी हमारे साथ ऐसा होता है कि हमें समझ में नहीं आता है कि हम आज क्या बनाएं, और बच्चों को तो अक्सर नई नई डिश चाहिए। अब डेली वही पूड़ी वही पराठा तो बच्चे भी बोर हो जाते हैं। तो मैं इसी तरह से उसको नए नए नाश्ते बना के खिलाती हूँ। तो आप भी अपने बच्चों को इस तरह से नई नई डिश बनाइए और खिलाइए, फिर बच्चों देखिए कितने चाव से खाते हैं। तो यदि बच्चे चाव से खाते हैं तो हम लोगों को भी अच्छा लगता है और बच्चे बस वो वो झुंझलापन करें और खाएँ ना, भूखे प्यासे रहें तो हमारा भी मन नहीं लगता कुछ करने का। तो इस तरह से आप बच्चों को भी और आप भी खा सकते हैं। तो मैं इसी तरह से बना के ब्रेकफास्ट तैयार कर ली। तो मेरे बेटे को तो बहुत मज़ा आता है इस तरह से खाने से। आप भी बना के देखिए और कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। ये देखिए मैंने चटनी नहीं बना पाई थी तो मेरा, मेरे यहाँ रसगुल्ला का सीरा रखा हुआ था तो मैंने उसको थोड़ा सा डाल दिया है। इससे हमारे लगेगी जैसे हम चाट खा रहे हों। और ज़रा सा मैंने नमकीन डाल दिया है। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा ऊपर से प्याज, पनीर और ये देखिए मैंने सॉस लिया हुआ है ये तो थोड़ा सा सॉस डाल देंगे। ये मेरा पिज़्ज़ा सॉस है। और आप चाहें तो इसमें सारे सॉस डाल सकते हैं, चिली सॉस भी, टोमेटो सॉस भी। अब मैं थोड़ा सा इसमें दही और डालूँगी। अब आप कहेंगे नींबू भी डाला, दही भी डाला, तो बताया नहीं कि हर चीज़ का अपना अलग वो रहता है। तो मैं बाद में थोड़ा सा दही और डालूँगी, आपको ना पसंद हो तो आप जिस तरह से पसंद हो आप उस तरह से खा सकते हैं। तो मेरी आज की डिश एकदम तैयार है। तो आप भी इस तरह से बनाइए, एंजॉय करिए।